Hello everyone, welcome back to my channel. तो जैसा कि मैंने कहा था कि मैं आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार आइसक्रीम लाने वाली हूँ और ये रहा वो आइसक्रीम। ये है स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम, जिसको बनाने के लिए आपको कोई व्हिप क्रीम नहीं चाहिए, कोई फ्रेश क्रीम नहीं चाहिए, मलाई नहीं चाहिए, मिल्क पाउडर नहीं चाहिए, मावा नहीं चाहिए और ना ही कंडेंस्ड Milk चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सारे Ingredients ही नहीं चाहिए तो बनेगा कैसे। मज़े की बात यह है कि यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक गिलास दूध लगेगा और बहुत ही ज़्यादा क्रीमी सा आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आइसक्रीम बनाना। आप बस क्या करिए, मेरे चैनल को कर दीजिए बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब, ताकि आपको वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस ऐसे ही मिलते रहे। बनाने के लिए मैंने ले लिया है पाँच रुपये वाला मैरीगोल्ड का डाइजेस्टिव बिस्किट। अब इसमें मुझे दस बिस्किट्स मिले और इसी से हम बनाने वाले हैं टेस्टी सी आइसक्रीम। अब आपको क्या करना है, ये बिस्किट ले लेना है, इसमें क्वांटिटी दस है, आप चाहें तो पार्ले जी भी ले सकते हैं इसकी जगह। बस ऐसी बिस्किट लेना है जिसमें फ्लेवर कम हो, मतलब कम मीठा हो और कम फ्लेवर रहे। ये बहुत लाइट फ्लेवर का होता है। इसे क्या करना है, हमें इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। तो पहला काम यही है कि आपको बिस्किट लेना है और उसका क्या करना है, आपको टुकड़ा कर लेना है बिल्कुल इस तरीके से। तो देखिए इस तरीके से हाथों से जो है मैं तोड़ कर इसके टुकड़े कर ले रही हूँ और ये देखिए इस तरीके से मैंने टुकड़े तैयार कर लिया। एक पैन चढ़ाते हैं गैस पे और उसमें ले लेंगे हम जो है दो कप के करीब दूध। अब ये देखिए जो है दो कप यानी कि एक ग्लास, बड़े वाले ग्लास से एक ग्लास भर के दूध है और इसको मलाई सहित मैंने लिया है। तो देखिए इस दूध को मलाई सहित लेंगे, ये फुल क्रीम दूध है। और इसमें क्या करेंगे, ये जो बिस्किट है ना वो डाल देंगे। एक्स्ट्रा हमने मलाई नहीं लिया है, बस दूध के ऊपर जो मलाई बन जाता है ना वही, उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा आपको मलाई लेने की ज़रूरत नहीं है। ये बिस्किट इसमें डाल देना है जो भी हमने तोड़ कर रखा था, ये बिस्किट डाल देंगे। और ये देखिए बिस्किट जो है जैसे ही आप दूध के साथ पकाना शुरू करेंगे ना तो ये क्या होगा, जो है ये मैश होना शुरू हो जाएगा। साथ में यहाँ पे हम ऐड कर देंगे मीठा देने के लिए आधा कप के करीब शक्कर और उसके बाद जो है चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे आधा कप यहाँ पे सफिशिएंट लगा। अब देखिए जो है यहाँ पे मुझे लग रहा है कि दूध कम है तो इसलिए मैं थोड़ा सा दूध इसमें और ऐड करूँगी, क्योंकि यहाँ पे दूध थोड़ा सा कम लग रहा, तो इसीलिए जो है मैं थोड़ा सा दूध और ऐड करूँगी ताकि इसकी कंसिस्टेंसी सही हो जाए। तो वन फोर्थ कप दूध और मैंने इसमें ऐड कर दिया, इससे ज़्यादा हम नहीं ऐड कर रहे। तो देखिए वन फोर्थ कप के करीब दूध और ऐड कर लेने के बाद इसे हम चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए इसे पकाना है। अब क्या करना है, हमें जो ये बिस्किट है ना इसको ऐसे हल्का हल्का तोड़ते जाना है और मैश करते जाना है ताकि बिस्किट जो है ना अच्छी तरीके से पेस्ट सा बन जाए और दूध गाढ़ा होना शुरू हो जाए। और ये देखिए इस तरीके से मिक्स करते हुए हम पकाएंगे। साथ साथ यहाँ पे जो है मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा जो है कटा हुआ बादाम काजू, इन्हें भी ऐड करके अच्छी तरीके से आपको कर लेना है मिक्स। और ये देखिए इस तरीके से मिक्स करते हुए इसे हमें पकाना है। तो देखिए इस तरीके से बादाम काजू हमने ऐड कर दिया, जो कि डालना ऑप्शनल था, पर इससे काजू और बादाम से और क्रीमी बनेगा और टेस्ट और ज़्यादा जो है इन्हांस हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने ये ऐड कर दिया। अब आप सोच रहे होंगे कि इसको मिक्स करने के बाद स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम कैसे बनने वाला है, मतलब कहाँ से स्ट्रॉबेरी का टेस्ट आएगा, किस तरीके से वो बनेगा और बिस्किट से कैसे आइसक्रीम बनेगा। अभी सब देखते जाइए। जैसे ही इसको जो है चलाते हुए हम उबाल आने लगेगा तब जाके जो है हम क्या करेंगे, एक और काम करने वाले हैं आगे। तब आपको पता चलेगा कि ये आइसक्रीम जो है किस तरीके से स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का बनने वाला और कैसे स्ट्रॉबेरी टेस्ट आएगा। तो देखिए इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा जो है पिंक कलर। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पिंक कलर ऐड कर दूंगी, ये देखिए। तो बस दो से तीन बूंद के करीब यहाँ पे हमने पिंक कलर ऐड कर दिया है, ये देखिए। और अब क्या करेंगे ना, इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसको मिक्स कर लेने के बाद जो है हमें मिल जाएगा स्ट्रॉबेरी वाला कलर। पर स्ट्रॉबेरी वाला टेस्ट कैसे देंगे, हमेशा तो स्ट्रॉबेरी अवेलेबल होता नहीं है, स्ट्रॉबेरी हमारे कभी कभी सिटी में भी ईजिली अवेलेबल होता नहीं है। तो अब क्या करने वाले हैं, स्ट्रॉबेरी वाला टेस्ट देने के लिए यहाँ पे हम ऐड कर देंगे स्ट्रॉबेरी एसेंस। और स्ट्रॉबेरी एसेंस से जो है हमें मिल जाएगा स्ट्रॉबेरी का टेस्ट। स्ट्रॉबेरी एसेंस बहुत ही ईजिली किसी भी जो है बेकरी शॉप पे अवेलेबल होता है, इनफैक्ट ऑनलाइन भी बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है, आप उसे मंगा सकते हैं। स्ट्रॉबेरी एसेंस से क्या होता है, टेस्ट भी आपको मिल जाएगा और साथ साथ जो है आपको स्ट्रॉबेरी ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको कोई यहाँ पे फ्रूट क्रश की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने जो है छः से सात बूंद के करीब जो है ऐड कर दिया स्ट्रॉबेरी एसेंस। इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हो गया ना हमारा काम आसान। यहाँ पे हमें ज़रूरत भी नहीं पड़ा व्हिप क्रीम का, ना ही फ्रेश क्रीम का, ना ही कंडेंस्ड Milk का, ना ही मिल्क पाउडर का और ना ही स्ट्रॉबेरी का, ना ही कोई फ्रूट क्रश का, और बहुत ही ईजिली ये बन जाएगा। और देखिए इस तरीके से जो है ना आपको गाढ़ा होने तक पकाना है, बिल्कुल ऐसे ही। तो जब आप एसेंस डाल देना उसके बाद दो मिनट इसे और पका लीजिए और बस अब गैस बंद करके इसे ठंडा होने दीजिए आधे घंटे तक। तो देखिए इसे आधे घंटे तक मैंने ठंडा होने दिया और ये बहुत ही गाढ़ा सा हो चुका है, एकदम पेस्ट सा बन चुका है, ये देखिए। तो अब क्या करेंगे, इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और इसे जो है हम चला लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में तीस सेकंड तक। इससे क्या होगा, तीस सेकंड तक जैसे ही हम मिक्सर ग्राइंडर में चलाएंगे तीस से चालीस सेकंड तक, तो ये देखिए इसमें एयर बबल्स आ जाएंगे और एकदम स्मूथ सा क्रीमी सा आपका आइसक्रीम का मिक्सचर बनके तैयार है। देखिए ऐसे ही होता है आइसक्रीम का मिक्सचर ना, कोई कह सकता है कि बिना व्हिप क्रीम और बिना आपने मिल्क पाउडर के इसे बनाया है। अब क्या करेंगे, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा क्रीमी बना है, ये देखिए। तो इसे हम तुरंत एक एयर टाइट जो है डब्बे में डालेंगे और इसे अब फ्रिजर में रखेंगे। तो देखिए इसे एयर टाइट डब्बे में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें कितना अच्छी तरीके से बबल का फॉर्मेशन हुआ है। इस बबल के फॉर्मेशन से जो है आपका आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और मार्केट जैसा बनेगा। इसमें गार्निशिंग कर दिया है मैंने थोड़ा सा पिस्ता और बादाम से, और बस जो है इसे ओवरनाइट हम पूरे रात भर इसे फ्रिजर में रखेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है मैंने डब्बा बंद कर लिया है और इसे रात भर हम फ्रिजर में रखेंगे और फिर अगले दिन इसे कट करेंगे। तो देखिए रात भर ये फ्रिजर में हो चुका था, मतलब अच्छी तरीके से ये फ्रीज़ हो चुका है। तब देखिए मैंने इसे निकाला है और ये देखिए बहुत ही प्रॉपरली ये जम चुका है और बहुत ही परफेक्ट। अब क्या करेंगे, यहाँ पे मेरा स्कूपर नहीं मिल रहा तो मैं क्या करने वाली हूँ, उसे इस तरीके से कट कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से गोल इसे हम कट करके निकाल लेंगे, बिल्कुल परफेक्ट। इसी तरीके से जो है हम आइसक्रीम निकाल कर और इसकी गार्निशिंग कर देंगे हम पिस्ता से और बादाम से। तो देखिए इसका बादाम और पिस्ता से मैंने गार्निशिंग कर दिया और और बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाला आइसक्रीम बन के तैयार है। इस रेसिपी को बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको दस रुपये वाला एक बिस्किट का पैकेट चाहिए और आपका टेस्टी सा आइसक्रीम बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे कोई व्हिप क्रीम कुछ भी नहीं चाहिए। तो इस रेसिपी को शेयर करिए और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। ये बहुत टेस्टी बनता है, इसे ट्राई ज़रूर करिएगा।